अलो दोस्तो एक बार फिर से आपका स्वागत है जो वादा किया है निभाऊंगा भी दो मुवी एक एकस्प्रेशन एक है क्वेंटिन टेरंटीनों की वन्स अपान अ टाइम इन हॉलिवूड दूसरी है इंडिपेंडेंट फिल्म चारली सेज और इन दोनों फिल्मों को जोड़ती है ये सुंदरी ये आदमी और इस आदमी की ये लड़कियां दोनों फिल्में हमें 9 अगस्ट 1979 की तारीक की तरफ लेके जाती हैं लॉस एंजिलिस जहां पर हॉलिवूड स्थित है वहां बहुत से लोगों कैसा मानना है कि 9 अगस्ट 1979 को 60's का दशक अचानक से खतम हो गया थोड़ा सा पेशन्स रखें ये बैग्राउन बताना जरूरी है 60's जानी की काउंटर कल्चर का दशक ड्रग्स, सेक्स और रॉक अन ड्रोल उस दिन इस काउंटर कल्चर पर परदा गिर गया कारेंटीनो ने अपनी फिल्म के एंड को एक ट्विश दिया है और चारली सेज सची घटनाओं के आधार पर चलती रहती है तो ऐसा आखिर क्या हुआ था उस दिन ये जानने के लिए अन तक बने रहें वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना आपका सपोर्ट हमारी अनकरेजमेंट के लिए बहुत जरूरी है अब सिधा कहानी की तरफ कहानी की शुरुआत होती है लूलू से जो शावर ले रही है उसके चहरे और हाथ पर खून लगा है और उसे देखकर ये साफ हो जाता है कि ये खून उसका नहीं है बाहर किचन में टेक्स और केटी भी नहा दोकर कपड़े बदल चुके हैं यहां से कहानी तीन साल आगे बढ़ती है कैलिफोनिया की स्पेशल सिक्योरिटी जेल की तरफ जहां लूलू, केटी और सैडी कैद हैं लूलू और केटी समाने लगते हैं लेकिन सैडी सैड लगती है जेल के करेक्शन प्रोग्राम के तहट कारलीन फेथ उन्हें पढ़ाने पूंचती है उनके सहथ सभाव को देखकर कारलीन को विश्वास ही नहीं होता कि वो कतल जैसे संगीन जुल्म के लिए कैद हैं उनसे बाचीत के दोरान कारलीन को एहसास होता है कि वो तीनों पूरी तरह से चारल्स, चारली, मैंसन के समोहन में हैं सेडी का असली नाम सूजन है लेकिन वो मानती है कि सूजन मर चुकी है क्योंकि चारली ने उसे सेडी बनाया है केटी और लूलू भी पीछे नहीं चारली का गुनगान करते हुए उनके चेहरे पर मुसकान रहती है यहां से हम लूलू के जरिये स्पान रैंच पहुँच जाते हैं बूत को स्पान रैंच ले जाने में काम्याब हो जाती है स्पान रैंच का मालिक है जॉर्ज स्पान जिससे हम थोड़ी देर में मिलेंगे बूत जॉर्ज को अच्छी तरह से जानता है आठ साल पहले तक रैंच पर वेस्टन कौबवई फिल्म्स की शूटिंग हुआ करती थी जिन्वे से कई फिल्मों में बूत ने स्टंड किये थे लूलू के रैंच पे आते ही उसे अपना लिया जाता है और बहुत सारा प्यार भी बिलता है और साथ ही एक नया नाम उसका असली नाम लेसली था लूलू नाम उसे चारली देता है चारली रैंच का गुरू है लेकिन उसके अनुयाई और वो खुद भी अपने आपको भगवान से कम नहीं मानता बाहर की दुनिया में उन सब को मैंसन फैमली के नाम से जाना जाता है केटी को लूलू को रैंच के नियमों से अवगद कराने की जिम्मेदारी सोंव दी जाती है केटी से रैंच के तौर तरीके सीखते हुए लूलू टेक्स से मिलती है जो अब भी अपनी एगो यानी की आंकार से जूज रहा है चारली का मानना है कि सभी को अपने आंकार को त्याग देना चाहिए अगला नंबर है जॉर्ज का जिससे मिलने के लिए भूत भी बहुत बेकरार है बाइदवे वे वन्स अपन अटाइम का भूत एक कालपनिक पातर है रैंच पर चारली के ना होने की वज़ा से टैक्स को भूत का निरक्षन करने के लिए बुलाया जाता है और उसके इमतिहान में भूत पास हो जाता है टैक्स के जाते ही बूत उनके और जॉर्ज के रिष्टे के बारे में बात करने लगता है उसके सवालों को सुनकर रैंच की लड़कियां विचलित हो जाती है उनकी बातों से पता चलता है कि वो बूत को जॉर्ज से मिलने देना नहीं चाती लेकिन जिद्धी बूत किसी की नहीं सुनता उसे जॉर्ज के शैक की तरफ बढ़ता हुआ देखकर शैक में अफरा तफरी मच जाती है एक लड़की को छोड़कर बाकी सब शैक को छोड़कर निकल जाते हैं शैक में बूत का बहुत थंडा स्वागत करती है स्क्वीकी वो बताती है कि जॉर्ज सो रहा है और बूत उससे इस समय नहीं मिल सकता वो जितने बहाने बनाते हैं बूत उतना ही धीट होते चला जाता है आकिर कर हम मिलते हैं 80 साल के जॉर्ज स्पांस से जिसे अब ठीक से दिखाई भी नहीं देता और वो बूत को ठीक तरह से पैचानता भी नहीं उसे जिन्दा देखकर बूत खुश होता है वो समझ जाता है कि जॉर्ज ने हिप्पियों के साथ एक तरह का सौधा कर लिया है हिप्पी रैंच पर फ्री रह सकते हैं जिसके बदले उन्हें जॉर्ज की देखबाल करनी होगी ये था टेरेंटीनों का सब्वे वर्जन चारली सेज का वर्जन सची घटनाओं पर ही अधारित रहता है चूटिंग्स बंध होने के बाद रैंच को एक टूरिस स्पॉट बना दिया गया था और हिप्पीज वहाँ पर घुड सवारी के दोरे भी करवाते थे ये वन्स अपॉन वाले टेक्स और लूलू है और चारली सेज वाली लूलू को कैटी समझाती है कि इनसान के शरीर की सभी भूख सवभाविक हैं उन पर किसी भी तरह का प्रतिबंद नहीं लगाना चाहिए और तभी लूलू को रैंच पर मिलता है अमरीकी रॉक बैंड बीच बॉइस का डैनिस विलसन एक रॉक स्टार जो मजे से रैंच में घूम रहा है और चारली का दोस्त है तोड़ी देर पहले ही लूलू को शरीर की सभाविक भूख का ग्यान मिला था जिसके बाद उसकी मुलाकात एक रॉक स्टार से हुई और अगला नंबर आता है मुफ्त के ड्रग्स का समाज की बंदीशों से दूर चारली की स्वतंतर स्वर्ग जैसी दुनिया लेसली की मौत रैंच पे आते ही कुछी घंटों में हो जाती है और जनम हो जाता है आजाद लूलू का दिन ढलता है और चारली मसीहा बन जाता है उस दिन का उबदेश डैडी चारली सैंडी के बारे में देते हैं जो बुरी तरह से कटी फटी उसके संरक्षन में आई है वहां लूलू की आँखों के सामने चारली सैंडी को आत्म गलानी और पुराने रिष्टों से आजाद कर देता है मैंसन फैंडी सैंडी को अपने आप में समा लेती है मंत्र मुग्द लूलू जेल में कारलीन से कहती है कि हर लड़की के पास चारली जैसा डैडी होना चाहिए चारली ने उन्हें समझाया था कि उन्हें सिर्फ बाइबल पढ़नी चाहिए और चारली के उफदेश सुनने चाहिए कारली न कहती है कि अगर उन्हें उसके साथ पढ़ना है तो उन्हें एक नई शुरुआत करनी होगी कारलीर अपनी सहलियों को बताती है कि चारली ने उन लड़कियों को पूरी तरह से ब्रेनवाश कर रखा है और उन्हें कोशिश करनी चाहिए उन्हें की मदद करने की लेकिन वो दोनों इसके लिए राजी नहीं होती मैं पता चलता है कि उन्हें अब तक जेल में तीन साल हो चुके हैं लेकिन अब भी उनके मन में चारली के प्रती आस्ता कम नहीं हुई है इस बार हम केटी के साथ रैंच में वापस जाते हैं उस सुबा केटी लूलू को उठाती है एक नई एडवेंचर के लिए वो सब शहर जाएंगी कूडे दान यानि की गार्वे स्किप्स को खंगाल लें और अगर लूलू चाहे तो वो शहर में ही रुख सकती है लेकिन अब लूलू रैंच को छोड़ कर कहां जाने वाली थी बस तिकलने से पहले चाली बताता है कि औरतों को पैसे की कोई जरूरत नहीं है रैंच के मर्द ही पैसों का वेवार करेंगे चहर जाकर कूडे दानों को खंगालने में लड़कियों को कोई आपती नहीं बलकि ऐसा लगता है वो इसमें मजा लेती है Once Upon a Time में भी पूसी कैट की आँखे चार बूत के साथ ऐसी ही एक ट्रिप पर होती है कूडे दानों को खंगालने में मजा लेना इससे ये बात तो सफश हो जाती है कि वो लड़कियां चाररी के कहने पर कुछ भी कर सकती थी और शाम को कूडे दान में से कंगाले हुए खाने को जब वो बैठते थे तो मर्दों को खाना पहले परोसा जाता था पेट की भूग को मिटाने के बाद शुरू होता था सामोहिक संभोग यानि की और जी जिसमें सब बरावर थे यहां लड़कियों की इच्छाओं का भी ध्यान रखा जाता था अपने उब देशों में चारली फ्रॉइड जैसे मनो विग्यानिकों का भी सहरा लेता था लूलू को भी अपने हिस्से का प्यार मिलता है और सैंडी रो रोकर अपने अतीत को धोती रहती है जो लूलू को विचलित कर देता है चारली उसे समझाता है कि ये सैंडी के पुनर जरम के लिए जरूरी है साथ ही वो लूलू को अश्वस्त करता है कि वो उन सब का पिता है और उन सब से बहुत प्यार करता है कारलीन की सच्ची लगन को देखते हुए जेल प्रशासन उन सब को एक साथ बैठके पढ़ने के लिए एक सेल दे देता है वो तीनों एक साथ बैठकर बहुत खुश होती हैं और रैंच पर बीसी वाले समय को याद करती हैं बीसी याने विफोर दा क्राइम जब चारों तरफ प्यार ही प्यार था और मैरी ने अपने बच्चे को जनम दिया था क्विकी जॉर्ज का तन और मंद से ध्यान रखती थी लूलू चारली को बाइबल पढ़कर सुनाती थी और चारली उसे बताता था कि किस तरह बाइबल में लिखी बातें उसके बारे में हैं कैसे एक क्रांती आने वाली है विद्वन्सक क्रांती जिसमें बहुत खून खराबा होगा इंसानी नसलों के वीच में मार काट जिसके दोरान चारली और उसके अनुयाई एक बहुत गहरी गुफा में इंतजार करेंगे जहां सिर्फ संगीत और प्यार होगा क्रांती खत्ब होने पर उसके कुछ अनुयाईयों के पंक निकलाएंगे और वो गुफा से बहार आ जाएंगे ये सुनकर कारलीन को अपने कानों पर विश्वास नहीं होता लड़कियों के अनुसार चारली गलत थोड़ी हो सकता है और जब कारलीन उनसे उनके विचार जानना चाती है तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता कारलीन को भटकाने के लिए लूलू उससे उसके परिवार के बारे में पूछने लगती है कारलीन उसे बताती है कि वो अपने परिवार के साथ दुनिया के बहुत से देशों में गुंकर आई है परिवार का नाम सुनके लूलू को वो समय याद आता है जब उसने अपनी मां को दो टुक जवाब दे लिया था और उनसे नाता तोड़ लिया था वो रेंच पर अपनी नई फैमली के साथ बहुत खुश थी उसी दोरान चारली को भी एक खुशकबरी मिलती है बीच बॉय वले डैनिस ने अपने बैंड को मना कर चारली का एक गाना रिकॉर्ड करवा लिया था वो इससे ज़्यादा किसी और चीच का वादा नहीं करता लेकिन चारली को लगता है कि अब वो एक रॉक स्टार बनने वाला है दूसरी तरफ लूलू ने चाहे अपने परिवार के साथ नाता तोड लिया हो लेकिन उसके परिवार ने उसके साथ नाता नहीं तोड़ा था इन साल जेल में रहने के बाद पहली बार उससे कोई मिलने आता है और वो थी उसकी माँ जो उसके हाल के लिए अपने आपको दूशी मानती है और अब हम पहली बार आत्म विश्वास से भरी हुई लूलू की आँखों में संदे दे रैंच पर भी ऐसे मुके आये थे लेकिन चारली और इसकी भीड ने उन्हें कुछल दिया था मसलां चारली को जब पता चलता है कि टेरी मेलचर रैंच पर आने वाला है तो वो बेचायन हो जाता है टेरी मेलचर एक रिकार्ड प्रोड्यूसर था डैनिस विल्सन के कहने पर वो चारली का म्यूजिक सुनने आ रहा था जो चारली हमेशा अपने अहंकार को मारने की बात करता था वो एकदम से पल्टी मार देता है वो टेरी के साथ म्यूजिक अलबम बनाना चाता है रॉक्स्टार बनना चाता है वो चाता है कि रैंच को साफ किया जाए टेरी को कूडे का नहीं साफ सुत्रा खाना परोसा जाए ये सब सुन और देखकर लूलू के मन में संधे उठता है चारली कहता है कि जीजस के अनुयाईयों के मन में भी कभी कभी संधे उठता था क्यूंकि वो सब कुछ नहीं जानते थे उसी तरह उन सब को भी समय आने पर सब कुछ स्पष्ट हो जाएगा और फिर अपने वादे के अनुसार टेरी रैंच पर आता है और आते ही सीधे पॉइंट पर भी आ जाता है और उसके आदेश के अनुसार चारली सीधे अपने गाने पर आ जाता है और चारली के आदेश के अनुसार लड़कियां अपनी हरकते उपर रैंच पर सब को विश्वास हो जाता है कि चारली का समय आ गया है दुनिया को जिस संदेश की जरूरत है अब वो उनके पास पहुँचने वाला है लेकिन सचाई कुछ और ही होती है जो चारली जानता है उसकी सारी भड़ास सैडी पर उतरती है आने के टेबल पर वो चारली को उटा जवाब देती है और चारली उसकी जब कर बिटाई करता है लूलू उससे उसका हाल पूसती है तो सैडी संदीप रेडी वांगा वाला जवाब देती है जिस आदमी से आप प्यार करते हो उसकी मार में भी उसका प्यार ही होता है जिसे सुनकर लूलू को अपने कानों पर विश्वास नहीं होता चारली समय समय पर अपने अनुयाईयों का कड़ा इंतिखान भी लेता रहता है टैरी मिल्चर वाली दुर्गती के बाद चारली में आया बदलाव बढ़ता जाता है अब वो नसल भेद और हिंसा की बाते करने लगता है उसके अनुसार काले अमेरिकन गोरे अमेरिकन्स का नर्थनहार करेंगे और उनकी जीत भी हो जाएगी लेकिन जीतने के बाद उन्हें समझ नहीं आएगा कि आगे क्या करना है उन्हें अपने मार्क दर्शन के लिए एक गोरे इंसान की जरूरत पड़ेगी और वो मसिया होगा चारली ऐसे विश्वासों का खंडन करने के लिए कारलीन अपने एक काले साथी को लड़कियों से मिलाती है जो उन्हें विश्वास दिलाता है कि काले अमेरिकन कभी भी इसी गोरे अमेरिकन का नेत्रित्र नहीं ढूंडेंगे रैंच पर चारली आने वाली हिंसक क्रांती के विरुड लड़ने की तयारी शुरू करवा देता है और रिकॉर्ड डील ना मिलने की वज़ा से डैनिस के साथ भी नाता तोड़ देता है आने वाली काली करांती में सेंद लगाने का भी उसके पास प्लैन है कुछ संपन श्वेट अमेरिकन को मार कर उनकी हत्या का आरोप काले अमेरिकन पर लगाने का ती दरान लूलू को रैंच छोड़ने का एक सुनहरा मौका मिलता है डैनिस उसे वहां से ले जाने आता है चारली भी इसके खिलाफ अपती नहीं जताता लेकिन नादान लूलू इस सुनहरे मौके को गवा देती है डैनिस के जाते ही चारली लूलू को एक खाई के पास ले जाता है और कहता है कि अगर वो उसको छोड़ कर जाना चाती है तो वो खाई में चलान लगा सकती है उसके पास यही एक विकल्ब है, उसे छोड़ देगा टेक्स भी आकिरकर अपने एहंकार पर काबू पा लेता है और अपनी आईडी जला देता है वो सब करांती के लिए तैयार हैं लेकिन इस करांती की आड़ में चार्ली के दिमाग में शायद कुछ और ही चल रहा था वो टेरी को भूला नहीं था फोन पर जवाब ना मिलने पर वो टेरी के घर पहुंच जाता है जहां उसे मिलती है हॉलिवुड की फेमस एक्ट्रेस शारन टेट शारन उसे बताती है कि टेरी मैलिवू शिफ्ट हो गया है ये सुनकर चार्ली चुप चप वहाँ से चला जाता है Once upon a time in Hollywood में बूत चार्ली को शारन के घर की तरफ जाते हुए देखता है जहां शारन का दोस जे सैबरिंग उसे रोकता है टेरी के बारे में पुछने पर वो चार्ली को बताता है कि उस बंगले में अब मशूर फिल्म डारेक्टर रोमन पॉलंस की रहता है शेरन भी तब तक दरवाजे पर आ जाती है जे चार्ली को रियल एस्टेट एजेंट को कॉंटक्ट करने के लिए कहता है और चार्ली चुपचप वहां से निकल लेता है जेल में शेरन का इंटर्व्यू देखकर सैडी तूट जाती है और ईश्वर से अपने गुनाहों की माफी मंगती है रैंच पर वापस आकर चार्ली सैडी और टेक्स को टेरी के घर जाने को कहता है उन्हें वहां जाकर वहां रहने वाले लोगों को मारना है और मौकर ये वारदात को इस तरह से छोड़ना है कि इल्जाम काले अमेरिकन्स के उपर आए केटी और लिंडा भी उनके साथ जाते हैं ये वही आठ और नो आगस्ट 1979 की दरमयाना रात है जिसके बारे में मैंने आपको शुरू में बताया था उस रात चार्ली के कहने पर टेक्स, सेडी, केटी और लिंडा ने पांच लोगों की हत्या की जिन में शेरन टेट भी शामिल थी शेरन साड़े आठ महीने की गरववती थी शेरन का पती रोमन पॉलेंस की उस समय देश से बाहर था इन खोफनाक हत्याओं ने पूरे अमेरिका को हिला कर रख दिया सेडी के बाद जेल में लूलू भी तूट जाती है वन्स अपॉन अटाइम इन हॉलिवुड में टेरन्टीनो ने इस एंडिंग में ट्विश्ट डाला है वहाँ शेरन के घर की जगा तारो हत्यारे गलती से कालपनिक एक्शन स्टार रिक डाल्टन के घर पहुंच जाते हैं रिक के घर पर उन्हें LSD के नशे में धुत उसका स्टन डबल क्लिफ बूत मिलता है क्लिफ उसका कुता ब्रैंडी और बाद में रिक डाल्टन केटी और सेडी का बुरा हशर करते हैं एक तरह से ये अमेरिकन फेंटेसी है सिनेमा के परदे पर पोईटिक जस्टिस भी हत्या की थी और इस बार लूलू उनके साथ थी और हम वहीं पहुंच जाते हैं जहां से हमने कहानी शुरू की थी जेल में कारलीन का प्रयास आखिर कर रंग लाता है और उन तीनों को एहसास हो जाता है कि उन हत्याओं से कोई भी करांती नहीं आने वाली थी वो हत्याओं गलत थी और इस एहसास के साथ ही उनका जीवन भर का पश्चताप शुरू हो जाता है काश लूलू उस दिन डैनिस के साथ रैंच छोड़ कर चली जाती